KL Rahul के साथ हुई नाइंसाफी तो वसीम अकरम ने उनका सपोर्ट किया और एम्पायर ने जिस तरह से कैच आउट दिया था तो बड़ा विवाद सामने आ गया। जब टीम इंडिया पहले बल्लेबाजी करते हुए नजर आई, विराट कोहली, यशस्वी जायसवाल जल्दी ही आउट हो गए। ऐसे में उम्मीदें KL Rahul से थी, क्योंकि रोहित शर्मा नहीं खेल रहे हैं तो KL Rahul पर निगाहें लाजमी थी। वहीं जब mitchell starc over करा रहे थे तभी KL Rahul के बैट के नीचे से बॉल चली गई, तो ऐसे में ऑस्ट्रेलिया खिलाड़ियों ने अपील की, लेकिन एम्पायर ने not out करा दिया। वहीं विवाद तब सामने आया जब ऑस्ट्रेलियाई कप्तान ने रिव्यू लिया। जब थर्ड एम्पायर ने चेक किया तो उसमें साफ पता चल रहा था कि KL Rahul के बैट के नीचे से बॉल लगकर जा रही है, जो कि साफ-साफ सभी को दिख रहा था, लेकिन एम्पायर को ऐसा नहीं दिखा, इसलिए उन्होंने KL Rahul को आउट करा दिया। अब विवाद काफ़ी ज़्यादा बिगड़ गया था। KL Rahul काफ़ी ज़्यादा गुस्से में दिखे एम्पायर पर।